जापान में डॉक्टरों की एक बड़ी जमातने ये इतहात किया कि गरम पानी से इलाज के 100% निताईज हासिल होते हैं जिन में से चंद ये हैं शदीद सरदर्द, माईग्रेन, हाई बलड पेशर, खून की कमी, जोडों का दर्द, दिल की धरकन का एक दम तेज या आहिस्ता हो जाना, मिर्गी का इलाज, चर्बी, कॉलिस्टरॉल, शदीद खांसी, बेचैनी, दर्द, दमा, काली खांसी, रगों की ब्लॉकिज, मेदे का तर्श हो जाना, मसाना, पिशाब और इससे मर्बूत सारी बिमारियां, मेदे का अलसर, भूग कम लगना, और हर बिमारी जो आँख, कान, गले से मर्बूत है, मजगूरा बाला तमाम बिमारियों से निजात हासल करने के लिए, इसका तरीका इलाज भी जानिये, हर रोज 45 मिनद तक कुछ भी खाना पीना नहीं, और फिर हर खाने के दो घंटे बाद तक पानी बिलकुल नहीं पीना, बाज लोग इप्तदा में चार गलास नहीं पी सकते, तो वो आहिस्ता आहिस्ता इसको चार गलास तक पहुँचा दें, पानी से मुख्तलिफ बिमारियों का इल 45 दिन ना कान गला, 20 दिन खवातीन की बिमारियों, 15 दिन दिल और इस से मुतलिक बिमारियों, 30 दिन शदीद सरदर्द और माईग्रेन, 3 दिन खून की कमी, 30 दिन चर्बी कॉलिस्टोल, 4 महीने, मिर्गी और फालिज, 9 माह, सांस, दमा की मुश्किला, 4 महीने, तिपे कदीन में भी गरम पानी नाचते से पहले बहुत फवाइट का हामिल बताया गया है, और इसकी बहुत ताकीद हुई है, तो जुर्बा करके देखें, लेकिन थंडे पानी के क्या नुक्सानात हैं, बोली सीना का फरमान है कि थंडा पानी अगर आपको जवानी में बिमार न करें, जवानी के बाद आपको सक्तरीन बिमार कर देगा, थंडा पानी दिल की चार रगों को जोड़ता है, दिल की असली रगों भी बंद कर देता है, हार्ट अटेक का सबब बनता है, अक्सर जवानी में हार्ट अटेक थंडे मश्रूबात के सबब बनते हैं, थंडा पानी और बड़ी आथ को नुकसान पहुंचा कर कैंसर का भी सबब बनता है सब को बताएं कि ये एक सदकाई जारिया बनेगा जो आपकी वज़ा से ठीक हो गया उसके सहित पाने में आप भी सवाब के मुस्तहिक करार पाएं